अच्छा, यहाँ पे हम लोग रिटर्न की बात करते हैं तो कैपिटल जो होती है कभी 1.25 लाख यूज़ होती है, कभी 1.4 लाख आपको रखनी होती है। टोटल प्रॉफिट्स यहाँ पे 43,457 अब तक हो चुका है। अगर आप आरओआई की बात करोगे तो वो आपका करीब करीब 31% इन लास्ट 10 मंथ्स निकल कर आया है। तो जो भी यहाँ पे आप अगर कहीं पे जॉब भी करो तभी इसे स्ट्रेटजी कर सकते हो, बहुत ही आसान से आसान तरीके से आप एग्जीक्यूट कर सकते हो। आज मैं बात करने वाला हूँ अपनी प्रीमियम Monthly Batman Strategy के बारे में, जिसे कि हम सब लोग एग्जीक्यूट करते हैं, एवरी मंथ करते हैं, पिछले 10 महीनों से कर रहे हैं और उम्मीद है कि आप लोग भी करते होंगे। यहाँ पे पिछले 10 महीनों में 43,000 के आसपास की प्रॉफिट हुई है और कोई भी लॉस एडजस्टमेंट करने के बाद नहीं हुआ है। अगर आपने एडजस्टमेंट नहीं किया है तो सिर्फ 2 मंथ ऐसे होंगे जहाँ पर आपको 3500 का लॉस हुआ होगा। तो इस वीडियो में हम देखेंगे किस मंथ में कितने की प्रॉफिट हुई है। सितंबर मंथ जो कि थोड़ा डिफिकल्ट था इस स्ट्रैटेजी के लिए, उसमें हम लोगों ने कैसे एडजस्टमेंट किया है उसको देखेंगे। और अक्टूबर मंथ का भी अगर वीडियोस लंबी नहीं होती है तो उसका भी मैं यहाँ पे बैक टेस्टिंग शो कर दूंगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा ताकि आपसे कुछ ही मिस नहीं हो सके। Hello everyone and welcome back to your own channel Deep Asset. I hope you are doing well and learning something from our content. लेकिन इसके पहले कि मैं इस वीडियो की शुरुआत करूँ, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसे ही शानदार वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए तो हम एक बार देख लेते हैं कि इस स्ट्रैटेजी ने पिछले 10 महीनों में कैसे परफॉर्म की हुई। तो जनवरी में आपकी जो प्रॉफिट है वो 3715 की प्रॉफिट है, फेब में आपको 5000 की प्रॉफिट हुई थी, मार्च में आपको 5795 की प्रॉफिट हुई थी, लेकिन एडजस्टमेंट करने के बाद हुई थी, अगर नहीं की होती तो आपको लॉस हुआ होता। अप्रैल में आपको 5135 की प्रॉफिट, मई में आपको 4200 की प्रॉफिट, जून में आपको 4845 की, जुलाई में 2870 की और अगस्त में 4597 की। सितंबर में आपको 3000 की प्रॉफिट हुई है, 3200 समथिंग आफ्टर एडजस्टमेंट। अगर एडजस्टमेंट नहीं किया होता तो आपका जो स्टॉप लॉस होता है 3500 का वो हिट हो गया था। अक्टूबर में आपको 4300 की प्रॉफिट हुई थी, कोई एडजस्टमेंट करने की जरूरत यहाँ पे नहीं पड़ी थी। और इन सब 10 मंथ का जो आपका बैक टेस्टिंग वीडियोज़ है वो मेरे चैनल पे है ऑलरेडी, आप लोग जाकर देख सकते हो। आपको जाकर एक प्लेलिस्ट में चेक करना है प्रीमियम ऑप्शन स्ट्रेटजी, वहाँ पे आपको प्रीवियस 10 मंथ की कोई भी आपको ऐसा चैनल नहीं मिलेगा जिसमें ऐसे आपको डिटेल्स में बातें बताई जाती हैं और उसका बैक टेस्टिंग किया जाता है, तो आप लोग जाकर वहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे हम लोग रिटर्न की बात करते हैं तो कैपिटल जो होती है कभी 1.25 लाख यूज़ होती है, कभी 1.4 लाख आपको रखनी होती है। टोटल प्रॉफिट्स यहाँ पे 43,457 अब तक हो चुका है। अगर आप आरओआई की बात करोगे तो वो आपका करीब करीब 31% इन लास्ट 10 मंथ्स निकल कर आया है। तो जो भी यहाँ पे आप अगर कहीं पे जॉब भी करो तभी इसे स्ट्रेटजी कर सकते हो, बहुत ही आसान से आसान तरीके से आप एग्जीक्यूट कर सकते हो। अगर आपने स्ट्रैटेजी ही नहीं देखी है तो उसकी जो वीडियोस है वो आई बटन पे आ रही होगी, आप जाकर एक बार चेक कर लेना।
तो इस वीडियो में हम सबसे पहले सितंबर 23 जिसमें आपका मार्केट जो था काफ़ी वोलेटाइल था, उसका हम लोग बैक टेस्टिंग करके देखने वाले हैं। तो चलिए हम चलते हैं अपने ऑप्स्ट्रा के प्लेटफॉर्म पे। चलिए, अगर आप मेरे फॉलोअर्स हो तो आपको अच्छे से इस स्ट्रैटेजी के बारे में पता होगी कि हम ये लोग इसे निफ्टी में डिप्लॉय करते हैं और यहाँ पे मैं डेट ऑलरेडी सब कुछ सेलेक्ट कर चुका हूँ ताकि हमारी टाइम बच सके। और इसे हम first Monday after monthly expiry trade करते हैं। तो फोर्थ ऑफ सितंबर को फर्स्ट मंडे था। यहाँ पे आपका पे ऑफ डेट है वो ट्वेंटी एट ऑफ सितंबर है, जो कि एक्सपायरी होगी, जाहिर सी बात है। और यहाँ पे जो एक्सपायरी वो ट्वेंटी एट ऑफ सितंबर है। हम लोग इसे ट्रेड करते हैं फर्स्ट मंडे को 9:45 में, इसे मैं आधे घंटे से बढ़ा लेता हूँ और एक मिनट से कम कर लेता हूँ। 9:45 हो चुका है, गेट option चेन पे क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो जो मेरे रेगुलर फॉलोअर्स हैं उनको ये स्ट्रैटेजी याद होगी कि हम इस स्ट्रैटेजी में क्या करते थे। 15 डेल्टा को पहले हम ट्रैक करते थे, तो 15 डेल्टा के पास हम चले जाते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो 15 डेल्टा जो कि 20,000 के आसपास है, वहाँ पे 36 का प्रीमियम चल रहा है। तो हमारी पहली कंडीशंस क्या थी कि 15 डेल्टा ट्रैक करनी है, अगर उसके बाद दूसरी कंडीशन उसकी जो प्रीमियम है वो 50 से ऊपर होनी चाहिए। तो हम नेक्स्ट स्ट्राइक प्राइस पे जाते हैं और देखते हैं क्या है कि आपको 50 का प्रीमियम कहाँ मिल रहा है, उन्नीस हज़ार नौ सौ सी पे। तो हम क्या करेंगे, इसे दो लॉट सेल करेंगे। तो चलिए उन्नीस हज़ार नौ सौ सी जो कि 53 पे चल रही है, इसे हम क्या करेंगे, दो लॉट सेल कर देंगे, एड पोजीशन करेंगे, ये सेल हो जाएगा। और उसके बाद क्या करते थे, इसकी जो हायर प्रीमियम होगी ना, जैसे 65 है, उसे हम एक लॉट बाय कर लेते थे। अगर आपने मेरी वीडियोस नहीं देखी स्ट्रैटेजी वाली तो जाकर देख लीजिएगा। एड पोजीशन इसे हम एक लॉट करेंगे बाय, दो लॉट करेंगे सेल। अगर आप एग्जीक्यूट करते हो Zerodha में या कहीं पे भी, तो आप पहले बाय वाले लेग को एग्जीक्यूट करना। क्यों? क्योंकि वहाँ पे मतलब अगर आप बास्केट बनाए कर रहे हो मार्जिन बेनिफिट्स मिलती है, ठीक है। एक एड पोजीशन कर लेंगे, सिंपल यही काम हम पुट में भी करेंगे। 15 डेल्टा को ट्रैक करते हैं, देख लो आप 15 डेल्टा जो है यहाँ पे 16 डेल्टा 53 पे चल रहा है, तो 50 से ऊपर है, कंडीशंस मैच कर रही है। दो लॉट हम क्या करेंगे, इसे सेल करेंगे, ठीक है। तो इसे हमने क्या किया, यहाँ पे दो लॉट क्या किया हमने, यहाँ पे एड पोजीशन किया, सेल हो गया। और इसका जो हायर प्रीमियम होगा इससे 59 का, उसे हम एक लॉट बाय कर लेंगे। तो सिंपल है, ऐसे जैसे हम लोगों ने कॉल साइड में करा था वैसे ही हम लोगों ने पुट साइड में भी एड पोजीशन कर दिया और हमारी स्ट्रैटेजी बनकर आपकी तैयार हो गई। यहाँ पे देख लो पे अप ग्राफ जो कि होती है monthly batman strategy, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा टारगेट और स्टॉप लॉस क्या रहने वाला है, यहाँ पे जो मैक्स प्रॉफिट है वो छः हज़ार नौ सौ बानवे है, तो इसका आप फिफ्टी परसेंट कर लो, मतलब थर्टी फाइव हंड्रेड के आसपास हमारा टारगेट होगा और थर्टी फाइव हंड्रेड ही हमारा स्टॉप लॉस होगा। तो या तो हमें इसमें थर्टी फाइव हंड्रेड की प्रॉफिट होगी या फिर थर्टी फाइव हंड्रेड का लॉस होगा, ठीक है। अगर मार्केट इस रेंज में रहती है तो आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, आपको एडजस्टमेंट कब करनी है, जब ये बम्प को इधर क्रॉस कर दे, ठीक है, इस साइड में आने लगे। अगर आपको लगे कि मार्केट वन साइडेड हो रही है तो भी आप एडजस्ट कर सकते हो। हमारी जो रेंज निकल के आ रही है अठारह हज़ार आठ सौ इकसठ से लेकर बीस हज़ार उनचालीस तक आ रही है, जो कि ठीक ठाक रेंज है। अब हम इसमें एक दिन से आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि कितनी की प्रॉफिट चलती हुई नज़र आ रही है। एक दिन से हम लोग आगे बढ़ते हैं और जो हमारा यहाँ पे प्रॉफिट है वो एक सौ पैंसठ का चलते हुआ नज़र आ रहा है। फिर से हम लोग एक दिन से आगे बढ़ते हैं और जो हमारी प्रॉफिट है वो एक सौ सतहत्तर की चलती हुई नज़र आ रही है। एक दिन से आगे बढ़ते हैं, अभी भी हम रेंज में हैं, जब तक रेंज में रहेंगे कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं है। चलिए फिर से हम लोग एक दिन से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अभी भी हम लोग रेंज में हैं, बट हमारा यहाँ पे लॉस बढ़ चुका है, उन्नीस सौ बानवे हो चुका है, बट बम्प अभी भी क्रॉस नहीं करा हुआ है, ठीक है। एक दिन से हम लोग फिर से आगे बढ़ते हैं और हमारा जो यहाँ पे लॉस है वो आप देख लो चार हज़ार चार सौ सात हो चुका है। अगर आपने, मैं तो एक दिन से आगे बढ़ रहा हूँ, बट आप उस समय देखोगे कि जब भी थर्टी फाइव हंड्रेड जाएगा तो आप एग्जिट कर लोगे। जैसे कि अभी नाइन फोर्टी फाइव है, अगर मार्केट ओपन हुआ होगा आपका पंद्रह मिनट पहले आप देख लो तो आप देखोगे क्या कि चार हज़ार तीन सौ तीस है, ठीक है। तो आप एग्जिट कर लो। अगर आप adjustment नहीं करना चाहते हो आपको लॉस बुक करनी पड़ेगी। अगर आपको एडजस्टमेंट करना है तो मैं आपको वो सिखा चुका हूँ, फिर से मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। आपको सिंपल क्या करना है, पी एन एल पे जानी है और आपको पोजीशन को ट्रैक करनी है। जो भी पहला पोजीशन क्या है, जो भी लॉस दे रहा है उसको आपको देखना है। तो यहाँ पे क्या लॉस हो रहा है आपका, कौन सी पोजीशन में, उन्नीस हज़ार नौ सौ सी में। अब आपको फोकस कहाँ करना है, सिर्फ जो आपने दो लॉट सेल करी है ना उस पर फोकस करनी है। जो बाय करी हुई है हेजिंग के लिए, मतलब उस पर आपको फोकस नहीं करना है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे लॉस हो रहा है उन्नीस हज़ार नौ सौ सी में, तो हम जस्ट इसके फिफ्टी पॉइंट्स बाहर जाकर मतलब उन्नीस हज़ार नौ सौ पचास सी को बाय करेंगे, ठीक है। पहला स्टेप ये है। तो गेट option चेन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ और उन्नीस हज़ार नौ सौ पचास सी को बाय कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखो वन सिक्सटी टू के आसपास चलते हुआ नज़र आ रहा है, इसे हम एक लॉट बाय कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है। जो हमारा सेकंड स्टेप वो ये है कि जिसमें आपको प्रॉफिट हो रही है, तो आप देखो पीई साइड में प्रॉफिट हो रही है, जाहिर सी मार्केट है, मार्केट जो है वो बुलिश हुई है, उसे हमें प्रॉफिट को बुक कर लेना है। कितना बुक करोगे, अठारह के आसपास। बुक करने के लिए हम क्या करेंगे, ये आपका है, यहाँ पर हम जाएंगे और सिंपल क्या करेंगे, इसे हम मॉडिफाई करेंगे एग्जिट प्राइस को। एग्जिट प्राइस को हम क्या करेंगे, यहाँ पे रखेंगे आपका अठारह, अठारह पे क्या करेंगे हम इसे एग्जिट कर लेंगे, मॉडिफाई पोजीशन करेंगे और ये हमारा एग्जिट हो जाएगा। तो आप देखो हमने दो चेंजेस यहाँ पे किए। अब आपको क्या करनी है, पे ऑफ चार्ट पे आना है और जब भी आप एडजस्टमेंट करोगे ना तो आपको ऑप्स्ट्रा या फिर इस तरीके के जो भी प्लेटफॉर्म में आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। अब आप देखोगे कि आपका यहाँ पे रिसेट जो मैं कर देता हूँ कि आपका कितने का लॉस बच गया है। तो आपका मैक्स लॉस कितना हो रहा है, पाँच हज़ार चार सौ बावन का अभी भी बचा हुआ है, ठीक है। अब क्या करोगे, इसे डिवाइड कर लो। निफ्टी का लॉट कितना है, पचास का, तो पाँच हज़ार चार सौ बावन को पचास से आप डिवाइड करोगे तो आपको क्या मिलेगा। तो अगर हम डिवाइड करते हैं पाँच हज़ार चार सौ बावन को फिफ्टी से तो आपको एक सौ नौ, वन हंड्रेड एंड नाइन के आसपास आएगा। तो आपने क्या बुक करी हुई है अभी प्रॉफिट में, आपने एक लेग को बुक किया पुट साइड में, तो आपको पुट साइड में ना दो लॉट सेल करने होंगे और जिसकी जो प्रीमियम होनी चाहिए, जो डिवाइड किया आपने five thousand four hundred fifty two को फिफ्टी से वन जीरो नाइन आपका रिजल्ट आया। वन जीरो नाइन से नीचे 109 के आसपास या उसके नीचे होनी चाहिए, ठीक है। मतलब उसी के आसपास आपको सेल करना है। दो लॉट जो यहाँ पे बुक किया है पुट साइड, तो पुट साइड ही आप सेल करोगे। गेट option चेन पे जाते हैं और उसके बाद आपको क्या करना है, पुट साइड में आपको देखना है एक सौ नौ रुपये की प्रीमियम कहाँ पे चलती हुई नज़र आ रही है, ठीक है। तो आप देखोगे क्या, एक सौ बारह यहाँ पे आ रहा है और एक नाइन्टी सिक्स है, तो क्या करोगे, एक सौ नौ, एक सौ नौ से कम है ना, तो फिर आप नाइन्टी सिक्स को दो लॉट सेल कर लो। आपको इसमें एक एडजस्टमेंट करने के लिए एक्स्ट्रा फंड की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, नहीं पड़ती है, बट अगर आप ब्रोकर टू ब्रोकर डिपेंड करता है, कुछ एक्स्ट्रा फंड आप रख भी सकते हो। एड पोजीशन पे करोगे तो अब क्या होगा कि आपका जो पीएफ ग्राफ मैं आपको दिखाता हूँ कैसा दिख रहा है। पीएफ चार्ट आप देख लो, जो पोजीशंस अब अगर मार्केट यहाँ से बुलिश होती है तो आपको प्रॉफिट होगी। आपको क्या हुआ, बैक साइड में भी मार्केट अभी यहाँ पे चल रही है, इसके पीछे साइड में भी आपको इतना प्रोटेक्शन मिल चुका है और अब आपका व्यू है मार्केट को लेकर बुलिश, क्योंकि मार्केट उस डायरेक्शन में एग्रेसिवली बढ़ रही थी तो हमने ये एडजस्टमेंट करा। अब मार्केट को हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उसी डायरेक्शन में जाएगी या फिर साइडवेज रहेगी, ठीक है। तो अगर आप मार्केट साइडवेज टू बुलिश रहती है तो ये जो लॉस है वो समाप्त हो जाएगा और प्रॉफिट में हम लोग आ जाएंगे। लेकिन आपके मन में डाउट होगा कि अगर मान लो मार्केट जो है वो पीछे की तरफ आ गई तो क्या होगा, अब हमारा नया स्टॉप लॉस क्या हो सकता है। पहले तो थर्टी फाइव हंड्रेड था, तो अब मैं नया स्टॉप लॉस आप देख लो, अपने हिसाब से देखना होगा कि आपके पास क्या अमाउंट है, कितना लॉस लेने के लिए आप तैयार हो। मैं इस केस में क्या करता हूँ, जैसे ही ये क्रॉस करता है ना इसके बाहर, मैं इस पूरे ट्रेड से बाहर हो जाता हूँ, मैक्सिमम सात हज़ार के आसपास स्टॉप लॉस लेकर, नहीं तो क्योंकि आपने एडजस्ट करा ना तो थोड़ा सा रिस्क तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। अब हम देखते हैं कि क्या होता है मार्केट। एक दिन से हम लोग आगे बढ़ेंगे और इसके बाद हम सेकंड एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, या तो हम अपना प्रॉफिट लेंगे या फिर हम अपना लॉस लेंगे। टारगेट आप देख सकते हो, या तो पूरा लॉस खत्म हो जाए और प्रॉफिट में आ जाए तो तब भी निकल सकते हो, लेकिन मेरे लिए टारगेट वही रहेगा तीन हज़ार से पैंतीस सौ, या म-, म-, मैं एंड तक लेकर जाऊंगा मार्केट को, मतलब मंथली एक्सपायरी तक लेकर जाऊंगा, ठीक है। तो जो भी डाउट हो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। अच्छा, मेरे को मेल्स पे काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज आ रही थी, काफ़ी लोग हैं जो मेरे से पर्सनली सीखना चाहते हैं, तो इनके रिगार्डिंग मैंने सोचा क्यों ना एक मेंटरशिप प्रोग्राम चालू की जाए। अभी उसमें मैं दस स्ट्रैटेजी आप लोगों को लाइव सिखाने वाला हूं, तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो एक बार कमेंट में बताना, तभी शुरू करेंगे। इंटरेस्टेड नहीं हो तो फिर हम उसे शुरू नहीं करेंगे। और वो मैं बैक टेस्टेड स्ट्रैटेजी मैं उसे डिप्लॉय करता हूँ एवरी मंथ और उसके रिजल्ट्स भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगा यूट्यूब पर, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो बताना। हम क्या करते हैं, एक दिन से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। एक दिन से हम आगे बढ़े, हमारा लॉस देखो सीधे कम हो गया, फोर्टी थ्री हंड्रेड से वन थाउजेंड पे आ चुका है, एलेवन हंड्रेड पे लॉस में हम लोग, ठीक है। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और देखो अभी भी हम लोग ग्रीन जोन में हैं, बट हमारा लॉस बढ़ा है, उन्नीस सौ अस्सी हो चुका है। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे जो हम प्रॉफिट में आ चुके हैं, तीन सौ सत्तासी रुपये के प्रॉफिट में, चार हज़ार के लॉस से आ चुके हैं। आप चाहो तो एग्जिट कर लो इतना पे या फिर वेट करो, क्योंकि मार्केट अब हमारे डायरेक्शन में जा रहा है तो और पीछे में भी इतना बड़ा रेंज है तो मैं तो भाई एग्जिट नहीं करूँगा। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि हमारी जो प्रॉफिट है वो अठारह सौ बारह हो चुकी है। तो यहाँ पर हम लोग एक दिन से आगे बढ़ते हैं और आप देख सकते हो जो हमारी प्रॉफिट है वो आपका अठारह सितंबर को दो हज़ार नौ सौ सैंतीस हो चुकी है। मतलब जो हमारा तीन हज़ार के आसपास है वो मैं यहाँ पे एग्जिट कर दिया था अठारह सितंबर को। तो देखो मैं आधे आधे घंटे से दिखा देता हूँ, अभी प्रॉफिट घट के बाईस सौ पंचानवे हो चुकी है, फिर अभी हमारी प्रॉफिट दो हज़ार हो चुकी है। तो एक बेसिक सा रूल ले लो, जब आप एक पॉइंट पे पहुंच जाते हो ना जहाँ पे मान लीजिए इस केस में आपने एडजस्टमेंट करी है तो आपके पास रिस्क ज़्यादा है, तो आप क्या करोगे कि मान लीजिए आपका तीन हज़ार के आसपास पहुंच चुके थे, तो वहाँ से अगर आपका ट्वेंटी परसेंट कम हो जाता है तो आप क्या करोगे, वहाँ से एग्जिट कर लेना। ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट कम होते ही एग्जिट कर लेना, कि क्यों रिस्क लेना। दो हज़ार आपके पास आ चुका है ना, मैं उसे आधे घंटे से आगे बढ़ा के आपको दिखाता हूँ बाईस सौ पंचानवे की प्रॉफिट, क्योंकि मैं इस दिन निकला था मुझे जहाँ तक याद है, और मैं आधे घंटे से और बढ़ा देता हूँ, इक्कीस सौ सत्तर की प्रॉफिट चल रही है, यहाँ पे मैं आधे घंटे ही मैक्स बढ़ा सकता हूँ। यहाँ पे इक्कीस सौ तीस की प्रॉफिट चल रही है, शाम तक मैं निकल गया था। बाईस तेईस सौ सत्ताईस की प्रॉफिट चल रही है, आधे घंटे से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और चौबीस सौ सात की प्रॉफिट हो चुकी है, आधे घंटे से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे प्रॉफिट आपकी तेईस दस हो चुकी है, आधे घंटे से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे जो प्रॉफिट है इक्कीस बानवे हो चुकी है, आधे घंटे से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे प्रॉफिट जो है अब आपकी टू हंड्रेड एंड फोर और चौबीस सौ सैंतीस रुपये की हो चुकी है, आधे घंटे से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और तीन बज के पंद्रह मिनट उन्नीस सौ सत्रह रुपये हो चुकी है। तो हम लोग दो हज़ार नौ सौ सैंतीस तक इसमें देखा था और वहाँ पर मैंने एग्जिट कर लिया था, क्योंकि आपको ये डिसाइड करनी है एडजस्टमेंट करेगी आपको कितनी प्रॉफिट चाहिए। सपोज सपोज कीजिए कि अगर आप यहाँ पे एग्जिट नहीं करते हो तो कब एग्जिट करोगे। मान लो कि अब अगर मान लो अगले दिन पीछे आ जाते हो तो जैसे ही ये बम्प के पास आना शुरू करेगा आप लोग एग्जिट करना, क्योंकि आपको ट्वेंटी परसेंट आपका फॉलो करना होगा कि जब आपकी प्रॉफिट कम हो जाएगी। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ आधे घंटे से नेक्स्ट डे क्या होता है आपका। यहाँ पे देखो नाइन थर्टी में चौदह सौ दो रुपये की प्रॉफिट हो गई है, तो उनतीस सौ की प्रॉफिट घट के चौदह सौ दो पे आ गई। मतलब सिंपल सी बात है कि मार्केट अब वहाँ से रिटर्न हो रही है, तो अगर आपको यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए, सही है। तो ये ऐसे होती है, ऐसे आपको सोचना होता है लाइव मार्केट में। अब अगर आपने नहीं सोचा ऐसा तो क्या होगा मैं वो भी आपको दिखाता हूँ। ट्वेंटी सितंबर चल रही है, एक दिन से हम लोग आगे बढ़ जाते हैं और अब देखो आपकी जो प्रॉफिट है वो लॉस में हो चुका है टू हंड्रेड एंड सिक्सटी छब्बीस सौ पचहत्तर रुपये की। तो अब तो आप बाहर निकलोगे ना, जहाँ पे चार हज़ार की लॉस हो रही थी। तो मैं आपको अंत तक दिखा देता हूँ ट्वेंटी एट सितंबर, या फिर देखो जाहिर सी बात है अट्ठाईस सौ से प्रॉफिट कम होती जा रही है, तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको कितनी प्रॉफिट चाहिए आफ्टर एडजस्टमेंट, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको एक्सपायरी डे पे दिखा देता हूँ कि अगर आप ट्रेड को 28 सितंबर तक ले जाते, ऐसे ही छोड़ देते बिना अपना कोई रूल्स रेगुलेशंस के, तो आपको क्या होता। तो आपको यहाँ पे थर्टी थ्री हंड्रेड का लॉस हो रहा होता। तो ये थी पूरी स्ट्रैटेजी, आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी जो भी मैंने बातें आपको नहीं बताई है। तो इस वीडियो में इतना ही। अक्टूबर मंथ की जो बैक टेस्टिंग है वो मैं किसी और वीडियो में कर दूंगा, उसमें तो एडजस्टमेंट की जरूरत भी नहीं पड़ी थी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो में कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। हम मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching.